Good morning all of you. बच्चों, आज मैं आपको ताड़ासन सिखाने वाला हूँ और उसके बाद लाभ के बारे में बताऊंगा। ताड़ का अर्थ होता है खजूर का पेड़ या वह पेड़ जो बिल्कुल सीधे होते हैं। इस आसन का अभ्यास करने से हमारे शरीर की आकृति भी पेड़ जैसी बन जाती है। सबसे पहले खड़े हो जाएंगे, दोनों पैर लगभग मिला लेंगे या उनमें चार से पाँच इंच का फासला रख सकते हैं। पीठ और गर्दन सीधी रहेगी। अब शरीर में सांसों को भरते हुए दोनों हाथों को बाहर खींचते हुए कोहनी सीधी रखेंगे और ऊपर की ओर लेकर जाएंगे। हाथ की उंगलियां ऊपर आसमान की ओर रहेगी, कोहनियां बिल्कुल सीधी, कंधे बिल्कुल ऊपर की ओर खींचे हुए। अब धीरे-धीरे अपने दोनों एड़ियों को ज़मीन से ऊपर उठा लेंगे और पूरे शरीर को पैरों की उंगलियों पर ले आएंगे। इस तरह से शरीर को स्थिर कर लेना है। सांसों की गति सामान्य रहेगी। धीरे-धीरे एड़ियाँ वापस ज़मीन पर लगाना है। हाथों को सांस छोड़ते हुए धीरे-धीरे साइड से वापस लेकर आएंगे। इस आसन का अभ्यास करेंगे तो हाथों को जब आप ऊपर लेकर जाएंगे तो सांस को शरीर के भीतर भरेंगे। जितनी भी देर आसन में रुके रहेंगे उतनी ही देर सांसों की गति सामान्य रहेगी। और जब हाथ नीचे आएंगे तब सांस बाहर छोड़ते हुए हाथों को नीचे लेकर आना है। यह आसन तीस से तीस सेकंड से एक मिनट तक करें और फिर धीरे-धीरे समय बढ़ाना है। अब इस वीडियो को देखिए, उसके बाद मैं लाभ के बारे में बताता हूँ।
आशा करता हूँ आपने वीडियो अच्छे से देखा होगा। इस आसन के अभ्यास से शारीरिक संतुलन बनाने में सहायता मिलती है। बच्चों के लिए यह विकास अच्छा होता है। इससे जिन बच्चों के कद में वृद्धि नहीं हो रही होगी वह बच्चे इस आसन को अभ्यास करें तो शीघ्र ही उनके कद में वृद्धि होगी। यह केवल एकमात्र ऐसा आसन है जिसके अभ्यास से शरीर की सभी मांसपेशियां और नसों में एक साथ खिंचाव उत्पन्न होता है। शरीर में रक्त का संचलन अच्छे से होता है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी अंग सहज रूप से अपना कार्य कर सकते हैं। मानसिक और शारीरिक संतुलन के लिए यह आसन बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पीठ दर्द, गर्दन दर्द और जिन लोगों को सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की समस्या है वह लोग इस आसन का अभ्यास करने से उन्हें लाभ मिलता है।